या फिर कोई ऐसा option जो आपको चाहिए था और वो आपको उस application के अंदर नहीं मिला हलो विल्पडी और वेल्कुन मैं चेनल और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ के अच्छ अच्छेस और बहुत अच्छे से प्रमट कर सकते हैं मुझे अच्छ अपके अच्छे से अच्छे सब्सक्राट कर सकते हैं येomorphBen यह बहुत भ्रमस कर दो एक चीजे झाले जो है वह सब प्रसका के सारी facilities भी मिलें और पैसे भी ना भरने पड़ें तो यसी ही तीन applications में आपके साथ आज share करने वाला हूँ तो सबसे पहले जो top of the list आती है top of the list तो नहीं लेकिन पहली जो application है वो है Filmora Go तो Filmora Go के अगर आप Android यूज़ करते लेकिन end में जब आपकी video खतम होती है तो उसका intro role जो है वो आपकी video के end में जुड़ जाता है free version के साथ लेकिन उसका watermark आपके video में editing में नहीं आता कि आपकी जितनी देर की video होती है entire video में उसका watermark नहीं आता लेकिन अगर आप iPhone user है और iPhone में install करते है Filmora Go को तो iPhone में Filmora Go का watermark आता है Filmora Go का watermark Android में नहीं आता वीडियो के end में आता है और iPhone में उसका watermark भी आता है और वीडियो के end में भी आता है तो ये Android users के लिए जो है वो अच्छी है लेकिन iPhone users के लिए फिर इसका watermark जो है वो वीडियो में आ जाता है अगर बात करें कि iPhone users के लिए कौन सी application अच्छी है कि जिसमें watermark ना आए तो by default iPhone के अंदर iMovie installed होता है जिसके अंदर आप जो है वो editing कर सकते हैं कि जिसमें कोई आपका watermark नहीं आता फिर अगर आगे बड़ें second application की तरफ तो दूसरे नंबर पर जो application आती है वो आती है एड़ प्रीमियर रश वो iPhone और Android दोनों के लिए available है लेकिन iPhone के लिए तो तक्रीवन सभी users के लिए available है Android में सारे users के लिए available नहीं है सिर्फ compatible devices पे ही जो है वह आपको प्ले स्टोर पे जो compatible devices होती है उन्हीं में शो होती है otherwise दूसरी डिवाइस में जिन में compatible नहीं होती वहां पे शो नहीं होती तो अपने मोबाइल में चेक करें लिंक आपको description में मिल जायागा Android और iPhone दोनों के लिए कि आगर आपके मोबाइल में वह compatible हुई अगर आपका मोबाइल सपोर्टेड हुआ कि आपकी आपका मोबाइल Android मोबाइल एड़ प्रीमियर रश को चला सकता है तो वह वहां पर आपको दिखा देगा और आप इंस्टॉल कर सकेंगे अगर प्रीमियर रश में आप जो है वह अपनी वीडियोस एडिट कर सकते हैं अच्छे से जो वथो को ख्रेम और बहुत। सारी यह ऑप्सिंस जो है वह आपर Crash में वह आहां से उसको एडिट कर सकते हैं और export कर सकते हैं बहुत सारी qualities के अंदर और उसमें watermark नहीं आता उसके बात जो एक last application आती है वो है वी एंड वीडियो एडिटर जो Android और iPhone दोनों के लिए available है और इसमें watermark नहीं आता इसके अंदर जो options हैं वो बहुत ही ज्यादा मज़ेदार हैं मैंने personally जो है वो इसको चेक किया ह कि उसमें आप जो है color corrections की settings है वो automatically बहुत ज्यादा जो है वो उसके अंदर available है और बहुत ज्यादा options है even के इसके अंदर आपको ज्यादा अगर अगर आप प्रो नहीं है editing के अंदर तो आप उसके अंदर simply जह है presets apply कर सकते हैं अपनी वीडियो के अंदर तो आपको presets के अंद बहुत सारी चीजें देखने को मिलेंगी कि आपकी वीडियो के ओपर कौन सा preset अच्छा लग रहा है और वह preset apply करके आप अपनी वीडियो एक्सपोर्ट जो है वो कर सकते हैं बहुत सारी qualities के अंदर और इसके अंदर आपका watermark नहीं आता ये Android और iPhone दोनों के लिए available है और दो download की है और आप download करने के बाद उसको यूज करके जब आपको लगे कि इसके अंदर यह चीज़ है यानि के कोई application जब आप डाउनलोड कर लेते हो उन में से अपना जो experience बनता है आपका application का तीनों में से किसी भी application का जो आपका personal experience बनता है वो आपने मेरे साथ जरूर शेयर कर चाहिए था और वो आपको उस application के अंदर नहीं मिला तो मैं कोशिश करूँगा वो चीज़ें जो ज्यादा तर वहां पे comments में देखूँगा कि जिस चीज़ की ज्यादा जो है वो requirement है और वो चीज़ आप लोगों को नहीं मिल रही तो फिर मैं कोशिश करूँगा कि वो ची वीडियो में तब तक लिए अपना खयाल रखिएगा अलाहाफिज